Hello my warriors, welcome back. Class number 18 start करेंगे आज हम, और I hope आपने क्लास नंबर 17 तक काफ़ी अच्छे से पढ़ लिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करेंगे 296, जो कि वर्ड हमें दे रखा है बच्चों क्वैंडरी। बताओ क्वैंडरी वर्ड हमने कितना पढ़ा है? मीन्स अगर मेरे को क्वैंडरी है तो मतलब मुझे कंफ्यूजन है, ठीक है, मैं कंफ्यूज हूँ। कंफ्यूज हूँ तो हमारे पास कौन कौन से वर्ड्स थे? कंफ्यूज्ड है तो बैफल्ड है, हक्का बक्का उलझा हुआ, बैफल्ड है, बीविल्डर्ड है, ठीक है, बीम्यूज्ड है, परप्लेक्स्ड है और फ्लेमॉक्स्ड है। जिन बच्चों ने साथ साथ पढ़ाई की है उन्हें समझ आ रहा होगा कि हम कितनी बार पढ़ चुके हैं। सब कंफ्यूजन के लिए वर्ड्स हैं, ठीक है। फिर हमने वर्ड पढ़े थे दुविधा के लिए प्रिडिकमेंट, ठीक है, एनिग्मा, ओके, प्लायंट, दुर्दशा। मैंने आपसे कहा था ये सब उस तरह की सिचुएशन के लिए आते हैं जिसमें इतनी डिफिकल्टी है, इतनी परेशानी है कि मैं उलझ गई हूँ, मुझे नहीं समझ में आ रहा मैं क्या करूँ, तो मैं पूरी तरीके से उलझ गई हूँ, परेशान हो गई हूँ, ठीक है। फिर आप ये याद रखेंगे अगर मैं कंफ्यूज हूँ तो मैं इन अ डिलेमा हूँ, ठीक है, in a fix, at a loss, ये सब कुछ फ्रेजेस हैं जिनका मतलब होता है कंफ्यूज्ड होना, ठीक है। यहाँ से आप एक चीज और सीख सकते हैं कि इससे आपको ये पता लगता है कि आर्टिकल ए आता है इनके अंदर। ये एक एरर हो जाती है अगर ए नहीं लिखेंगे। कुछ फ्रेजेस आपको याद होगी जैसे टेल अ लाई होता है, इन अ नटशेल होता है, उसी तरीके से ये भी है, ठीक है। तो हमें वर्ड पूछा इम्पास, किंच, क्लीक एंड ब्रीज। तो इम्पास का मतलब होता है बच्चों एक तरीके का डेडलॉक, ठीक है, एक तरीके का डेडलॉक होता है जिसमें नो प्रोग्रेस इज पॉसिबल, कुछ आगे नहीं बढ़ सकता। तो आपको याद है डेडलॉक हमने कुछ वर्ड्स पढ़े थे, आपने ग्रिडलॉक पढ़ा था, आपने स्टैंड स्टिल पढ़ा था। जब मैंने आपको बताया था कि अगर कोई चीज पूरी तरीके से रुक गई है, उसमें ब्रेक आ गया है, पॉज आ गया, आगे नहीं बढ़ सकता, जैसे ट्रैफिक जाम हो जाता है, गाड़ियां एक साथ खड़ी हो गई, तो ग्रिड लॉक है ना। और स्टेल मेट आप यूज कर सकते हो इसके लिए, स्टेल मेट है ना, एंड मडल। ओके, चलो किंच वर्ड जो है उसका मतलब है कोई चीज इतनी आसान है कि वो एफर्टलेस है, वो इजी है और वो एफर्टलेस है, मतलब ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है, एफर्टलेस है। और क्योंकि एफर्टलेस है इसलिए अनकॉम्प्लिकेटेड है, अनकॉम्प्लिकेटेड है। बताओ कैसी है? अगर वो इजी है तो क्या आप ये कह सकते हो कि वो हैसल फ्री है? अब ऐसे आप अपने आप भी वर्ड्स निकाल सकते हो। हैसल का मतलब डिफिकल्टी था, उसके साथ फ्री लगा दो तो वो हैसल फ्री हो जाएगा। क्लीक जो वर्ड है इसका मतलब होता है एक गुट, गुट नहीं बना लेते हैं जैसे पॉलिटिकल ग्रुप हो जाता है जिसमें जो लोग होते हैं they are having the same interest and same theory, ठीक है, उनके सेम इंटरेस्ट होते हैं, तो मतलब उनके अंदर फ्रेटर्निटी है, एक तो ये वर्ड देखेंगे C O T R I E, और उन लोगों के अंदर भाईचारा है इसलिए फ्रेटर्निटी है, ठीक है। तो ब्रीज के बच्चों दो मतलब है, एक तो मतलब होता है लाइट विंड, बहुत ही लाइट हवा, ठीक है, बहुत धीमे धीमे जो हवा चलती है, उसके लिए हमारे पास वर्ड है जेफर, ठीक है। और वैसे तो आप गस्ट देखें, गस्ट का मतलब स्ट्रॉन्ग विंड होता है, तेज हवा का झोंका जो होता है ना, और तेज हवा को ही गेल भी कहते हैं। तो ये आपके पास हवा से रिलेटेड कुछ वर्ड्स, अगर मंदी मंदी हवा चल रही है that is breeze and, uh, zephyr, ठीक है। गस्ट और गेल स्ट्रॉन्ग विंड को कहते हैं। दूसरा इसका मतलब होता है बच्चों टहलना, केवल घूमना और टहलना, ठीक है। अब इसके लिए हमारे पास कितने वर्ड्स हैं, आप लोगों को याद होगा, अपने वर्ड्स पढ़े थे, एम्बल, रैम्बल, सॉन्टर, ठीक है, स्ट्रॉल और रोम भी कह सकते हैं आप, स्ट्रॉल हो जाएगा और रोम, जब आप विदाउट की any purpose, without any intention, बस केवल घूमते हैं। एंड क्रूज, मिएंडर, गैलीवेंट, ये सारे वर्ड्स टहलने के लिए आते हैं। मिएंडर जैसे रिवर, रिवर के केस में याद रखना रिवर मिएंडरिंग करती है, कैसे, जैसे यहाँ से निकली ये घूमती घूमती, तो इस तरीके से ये जो घुमाव होता है ना इसको मिएंडर कहते हैं। तो ऐसे याद कर लो कि भाई नदी भी घूम रही है तो हमारे घूमने के लिए भी ये वर्ड यूज हो जा-, यूज हो जाएगा मिएंडर, ठीक है। अच्छा एक बात सोचो, अब जब लोग इस तरीके से टहल रहे हैं तो आपस में बातचीत कैसी करेंगे, ऐसे ही करेंगे, बकवास करेंगे बिना मतलब की, बस ऐसे ही बिना किसी पर्पस के, है ना। तो चलो उसको भी देख लेते हैं। अगर इस तरह की बातें हो रही है तो उसके लिए हमारे पास देखो वर्ड्स है चैटर। चैटर मतलब बस ऐसे ही बेकार की बातें करना, चैट करना, है ना। चैटर हो गया, बैबल हो गया, इन सब का मतलब होता है इधर उधर की बातें करना, ठीक है। प्रैटल, ये काफी राइमिंग वर्ड्स है देखो, बैबल है और blather, B L A T H E R, ठीक है। एंड इसी में अगर ई भी लग जाएगा तो वो भी यही स्पेलिंग होगी, बी एल ए भी होगा और बी एल ई भी होगा, सेम सेम स्पेलिंग। इन सब का मतलब होता है इधर उधर की बातें करना। अब ये है क्वांडरी, मतलब मैं कुछ भी काम कर रही हूँ और अब मैं कंफ्यूज हो गई तो मैं रुक गई, अब क्या करूँ समझ ही नहीं आ रहा, तो इनमें से कौन सा वर्ड होगा, देखो एक ही बैठ रहा है इम्पास, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा ए, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड है स्लिक, ठीक है। स्लिक का मतलब होता है स्मूथ, स्मूथ एंड स्लिपरी, एकदम चिकना, तो आंसर हो गया स्लिपरी, ठीक है, आंसर तो स्लिपरी हो गया। नोवाइस हमने पढ़ा है, जो नोवाइस होता है वो बिगिनर होता है, I think अभी वर्ड रट गया होगा आप लोगों को, बिगिनर होता है, ग्रीन हॉर्न होता है, है ना, क्योंकि उसको एक्सपीरियंस नहीं होता इसलिए वो इनएक्सपीरियंस्ड होता है, क्योंकि वो इनएक्सपीरियंस्ड है इसलिए वो फ्रेशर है, नया नया है इसलिए नियोफाइट है, नियोफाइट है, टायरो है, भोला भाला है इसलिए इंजेनुअस है, भोला भाला है इसलिए क्रेड्यूलस है, क्रेड्यूलस है, भोला भाला है इसलिए चाइल्ड लाइक है। अब यहाँ अगर मैं आपसे पूछूं तो जहाँ बैठे हैं वहीं बताना, क्रेड्यूलस तो भोला भाला है जो सब पे भरोसा कर लेता है, इतना सीधा है। और क्रेडिबल क्या होगा, जिस पर हम भरोसा कर लेते हैं, जैसे कोई व्यक्ति है उस पर मैं भरोसा करती हूँ तो वो विश्वास पात्र है, कोई एविडेंस है, इन्फॉर्मेशन है, वो क्रेडिबल है, मतलब मैं उस पर विश्वास कर सकती हूँ। लेकिन कोई बिल्कुल ही बेवकूफ़ है, मूर्ख है, सब पे भरोसा कर लेता है तो वो क्रेड्यूलस हो जाएगा। चाइल्ड लाइक मतलब बच्चे के जैसा, बच्चे का मन एकदम साफ होता है, वो सब पे भरोसा कर लेता है तो भोला भाला है। चाइल्डिश क्या है, बचकाना, सिली, स्टूपिड, ठीक है। तो ये सब वर्ड्स याद करो। अब यहीं के यहीं आप लोग जहाँ बैठे हो वहीं पे देखना, ये इंजेनुअस है तो आप लोग इंडिजिनस का मीनिंग देखेंगे क्या होता है, और इंजीनियस, ये दो वर्ड्स हैं। इंडिजिनस को मैंने याद कराया था इंडी, इंडी से इंडिया, जो इंडिया में ही बनाओ, मतलब लोकल है, नेटिव है, स्वदेशी कहोगे आप इसको, है ना। और एबोरिजिनी, ठीक है, एबोरिजिनी, नेटिव और, अ, लोकल, ये इंजीनियर, अ, इंडिजिनस है। और इंजीनियस, इंजीनियस को जीनियस से याद करो, जो जीनियस है वो कैसा है, स्किलफुल है और टैलेंटेड है, स्किलफुल है, टैलेंटेड है, श्रूड है, समझदार, चालाक है ना, और एस्ट्यूट है, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे, कॉम्पिटेंट है, ठीक है। चलो कहाँ से शुरू किया था और कहाँ पहुंच गए, है ना। ये सब आपको देखो तभी आएगा जब आप अपनी प्रीवियस क्लासेस काफी अच्छे से देखी हैं और शब्दों को याद भी कर रहे हो, खाली नोटबुक भरने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। चलो फ्रैक्शंस क्या होते हैं? फ्रैक्शन होता है किसी चीज का छोटा सा टुकड़ा, स्मॉल पार्ट। अगर वो किसी चीज का छोटा सा टुकड़ा है, स्मॉल पार्ट है, तो वो फ्रेगमेंट है, छोटा टुकड़ा होता है, फ्रेगमेंट आप उसको कहते हैं, ठीक है। और स्निपेट भी कहते हैं, स्निपेट मतलब इंफॉर्मेशन तो इतनी बड़ी थी और इतनी सी इंफॉर्मेशन दे दी तो स्निपेट ऑफ इंफॉर्मेशन हो गया, ठीक है। अमाउंट इतना बड़ा था उसमें से छो-, छोटा सा दे दिया तो स्निपेट हो गया, है ना। और modicum and jot, modicum and jot ये भी इसी के लिए आते हैं, है ना। अब न्यू देखो, जो नोवाइस है वो न्यू है, तो आंसर हमारा क्या हो गया, स्लिपरी हो गया। न्यू के लिए ये सारे वर्ड्स हैं। अच्छा एक बात यहाँ पर देखो, ये तो न्यू है, यहीं पर याद कर लें कि हम एक काम करते हैं, क्यों छोड़ें। जो न्यू है वो तो मॉडर्न है, वो मॉडर्न है और, अ, लेटेस्ट है, ठीक है। अगर मैं इसके ऑपोजिट की बात करूं, कोई ऐसी चीज जो कैसी है भाई, पुरानी, ओल्ड है, ओल्ड है तो वो कैसी है, ऑब्सोलीट है, है ना, ऑब्सोलीट है, और आप कह सकते हैं एंशियंट है, है ना। और जो ऑब्सोलीट हो गया वो क्या हो गया, डिफंक्ट हो गया। जैसे क्या क्या बता रखा है आपको मैंने, जो डिफंक्ट है, जैसे पीसीज है, आप कोई नहीं लेता, सब लैपटॉप पे काम करते हैं। एसटीडी पीसीओ क्या हो गया, ऑब्सोलीट हो गया, डिफंक्ट हो गया। हमारे बेसिक जो लैंडलाइन फोन है वो क्या हो गया, डिफंक्ट हो गया, आप काम नहीं आते हैं, ठीक है। अच्छा, इससे एक वर्ड और याद करो, इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, अगर हम इसके ऑपोजिट की बात करें, E X T A N T, याद आ रहा है आपको, वर्ड मैंने कराया था। एक्सटेंट पुराना तो है, ओल्ड बट स्टिल एग्जिस्ट, ऐसा कुछ जो है तो पुराना लेकिन फिर भी एग्जिस्ट करता है। जैसे मान लो मैंने कहा सिक्सटीन सेंचुरी के रिकॉर्ड्स आज भी आर्काइव में पड़े हुए हैं, तो मतलब है तो बहुत पुराना लेकिन एग्जिस्ट करता है, ठीक है। आंसर हो गया स्लिपरी। नेक्स्ट देखो, लेगार्ड। लेगार्ड का मतलब होता है बहुत ही धीरे धीरे, एकदम डिले करता है, वो बहुत डिले करता है, बहुत स्लो है, बहुत स्लो है मतलब लेजी है। लेजी है तो बताओ कैसे काम करता है, उसकी मॉर्निंग्स कैसी होती है, उसकी मॉर्निंग लैंग्यूरस होती है, ठीक है। और वो क्या होता है, टॉर्पिड होता है, है ना। अगर वो ऊँगता ऊँगता काम करता है, लाइवली नहीं है, एनर्जेटिक नहीं है, तो सारे काम कैसे करेगा, लेजरली, जैसे लेजरली संडे ब्रेकफास्ट, आराम आराम से कर रहे हैं, ठीक है। और क्या हो जाएगा, लैकिडेसिकल, याद आ रहा है वर्ड आपको, लैकिडेसिकल, तो आलसी वाले सारे वर्ड्स इसके अंदर आ जाएंगे, वो लैकिडेसिकल है, ठीक है। चलो अब प्रॉम्प्ट का मतलब होता है विदाउट डिले, ये तो बिना डिले काम करता है, विदाउट डिले, ये देरी नहीं करता, एकदम कैसे काम करता है, एकदम स्विफ्ट, वो स्विफ्ट होता है, तेज होता है, ठीक है, तेज होता है और क्विक होता है, ठीक है। तो वो काम कैसे करेगा, वो इमीडिएट करेगा, रैपिड होगा अपने काम को लेके। तो बताओ अगर वो देरी नहीं करेगा बिल्कुल भी, जैसे ही उसको बोला गया वैसे ही अपना काम कर देगा, तो कैसे काम करेगा भाई, टाइमली काम करेगा, है ना, और इंस्टेंटली काम करेगा तो इंस्टेंटेनियस, है ना, और एक्सपेडिशियस, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे, एकदम जल्दी से काम करेगा, ऊँगता ऊँगता नहीं करेगा आलस में, है ना। और रैपिड, रैपिड हो ही गया। हसलर, देखो हसलर के दो मीनिंग होते हैं, एक तो जो धोखा देता है मतलब ठग होता है। अब जो ठग होता है, ठग के लिए हमारे पास वर्ड है, वो कैसा है भाई, देखो एक तो इसका मतलब है ठग, इसका मतलब है वो कैसा है, करप्ट है, ठग है, करप्ट है, और कैसा है, हिपोक्रेट है, ठीक है, धोखा देता है लोगों को। और क्या है, हम्बग, हम्बग है। और बाकी तो फिर वही वर्ड स्विंडलर है, धोखेबाज है ना, तो स्विंडलर है, फ्रॉड्यूलेंट है, ठीक, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे, ठीक है। फ्रॉड्यूलेंट है, करप्ट है, चलो। और एक्सपेडिशियस देखो ये तो वर्ड वहां लिखवाई दिया, तो प्रॉम्प्ट और एक्सपेडिशियस तो सिमिलर सा मीनिंग दे रहे हैं। डॉडल, अब आप देखो डॉडल, मैंने आपको आईएनजी वाला वर्ड नहीं कराया, बट आपको अगर याद आ रहा हो एक बार ध्यान से देखना। मैंने आपसे कहा था अगर व्यक्ति क्या करता है, प्रोक्रेस्टिनेशन करता है, मतलब क्या करता है, चीजों को टालता है, प्रोक्रेस्टिनेशन करता है, तो वो क्या करता है, डिसीजंस को लेने में हेजिटेट करता है। हेजिटेट करता है मतलब क्या करता है, डिदर करता है, डिदर करता है और स्विदर करता है, करता है। फिर वर्ड था डॉडल भी करता है, डॉडल करता है, और ऑसिलेट वर्ड था, याद आ रहा है। और क्या था, वेसिलेट वर्ड है, ऑसिलेट और वेसिलेट, ठीक है, ये सारे वर्ड्स। अब यहाँ पे आपने पढ़ लिया डॉडल, तो डॉडल मीन्स डॉडलिंग, क्या करता है, चीजों को टालता है, तो कैसे काम करेगा, धीरे धीरे ऊँगता ऊँगता काम करेगा। आंसर क्या हो गया, डॉडलिंग हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, सैक्रिलेज। सैक्रिलेज होता है किसी होली थिंग का निरादर करना, है ना, निरादर करना तो ब्लास्फेमी होता है। अगर भगवान से संबंधित है किसी पवित्र चीज का निरादर करते हैं, ठीक है, उसका मतलब हो गया आपका सैक्रिलेज। तो उसके लिए इम्पाइटी एक वर्ड अपने पास है, एंड प्रोफेन, ठीक है, प्रोफेन होगा वो। और अगर नाउन लिखनी है तो ई हटा के I T Y लिख दो। और इररेवरेंस, अपमान कर रहा है ना, इररेवरेंस, इसका मतलब हो गया अपमान, अपमान कर रहा है होली, होली थिंग्स का, ठीक है। मॉडिफिकेशन का मतलब होता है चेंजेस, तो चेंजेस होंगे तो उसमें क्या होगा अभी, ऑल्टरेशन होगा, ऑल्टरेशन होगा, ट्रांसफॉर्मेशन होगा, कोई चीज बदलेगी तो ट्रांसफॉर्मेशन होगा, और वेरिएशन होगा, ये सब कॉमन वर्ड्स है, ठीक है। चेंजेस होंगे और अमेंडमेंट होगा, रिवैम्पिंग भी अपने पास एक वर्ड है। अमेंडमेंट होता है ना जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में होता है, और रिवैम्पिंग कुछ बदलाव हो रहा है, ठीक है, और अमेंडमेंट हो रहा है। अब आप अपने आप ही थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचा करो कि इसको ऑपोजिट क्या होगा। जो चीज़ बदलती नहीं है वो कैसी है, इंट्रैक्टेबल थी। जो बदल जाता है वो क्या था, ट्रैक्टेबल था। जो नहीं बदलता वो क्या था, कांस्टेंट था। कांस्टेंट है तो यूनिफॉर्म होगा, ठीक है, और अनम्यूटेबल होगा, ओके, जिसमें आ, कोई म्यूटेशन नहीं हो सकता, ओके। चलो अब आपके दो वर्ड्स यहाँ पर दे रखे हैं, देखो कॉन्सिक्रेशन और रेवरेंस, है ना। यहाँ देखो मैंने क्या लिखा है, रेवरेंस, यहाँ रेवरेंस है, इससे पहले I R लग गया, मतलब नेगेटिव वर्ड है, तो रेवरेंस का मतलब तो सम्मान हो गया ना, तो सम्मान ही है। और किसी चीज को देखो, कॉन्सिक्रेशन का मतलब होता है किसी चीज को पवित्र बनाना, पवित्र बनाना। आप क्या करते हो जब घर वगैरह बनाते हो, कुछ भी बनाते हो, भूमि पूजन करते हो तो उसको पवित्र बना दिया आपने। कोई भी मूर्ति है जब वो दुकान पे रहती है तो सामान की तरह होती है, आप उसको देखोगे वो इस तरीके से फेंकते हैं उसको, है ना, इस किस तरीके से डील करते हैं, लेकिन जैसे ही आप उसको मंदिर में रख देते हो वो पवित्र बन जाती है। तो कॉन्सिक्रेशन का मतलब हो गया आपने उसको सम्मान दे दिया, पवित्र बना दिया, ठीक है। मतलब उसका क्या कर दिया, हेलोइंग। आपने ये वर्ड पहले भी पढ़ा है, हेलोइंग हो गया, उसका प्योरिफिकेशन हो गया, हो गया ना उसका प्योरिफिकेशन। और हेलो वर्ड पढ़ा है आपने, हेलोइंग, उसका वेनरेशन भी हो गया, आप चाहो तो इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो, वेनरेशन भी हो गया, ठीक है। और रेवरेंस वर्ड हमें दे ही रखा है यहाँ पे, ठीक है। आंसर हो गया ब्लास्फेमी। चलो नेक्स्ट देखते हैं। पॉन्डरस बच्चों ऐसा होता है जो बहुत धीरे होता है, स्लो एंड क्लमजी। क्लमजी का मतलब क्या था, मैंने आपको बताया था ना, if a person is not adroit, अगर वो स्किलफुल नहीं है, अपने काम में निपुण नहीं है, तो क्या इनकॉम्पिटेंट है। फिर मैंने बताया था वो अनाड़ी है, इनएक्सपीरियंस है, तो क्लमजी, बंगलिंग, लंपिश, लंपेन वर्ड आपको पढ़ाया था, मतलब ये अच्छे से काम नहीं कर पाता। भाई क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि वो काफी स्लो है। किस वजह से क्यों स्लो है? क्योंकि उसका जो भार है ना, भारी बहुत है, मतलब वो या तो मोटा होगा, उसका वेट बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। तो मतलब ऐसी कोई चीज कैसी होगी, तो देखो उसके लिए अपने पास वर्ड्स हैं lubberly, L U double B E R L Y, cumbersome, बोझिल हो गया, कम्बरसम मतलब बोझिल हो गया वो, ठीक है। Lumbering and cumbrous and lumbering. जैसे मान लो आपने क्या कहा कि किसी ने बड़े चाव से कोई गाड़ी खरीदी थी, लेकिन अब वो बार बार खराब हो रही है, उसमें पैसा लगे जा रहा है, लगे जा रहा है और इतना पैसा आ नहीं रहा है आपके पास, अब वो बोझिल बन गया। क्या बन गया? कम्बरसम बन गया, कंधों पे बोझ बहुत आ गया। उसी तरीके से हम बात करें, मान लो ब्यूरोक्रेसी है, भाई वो अच्छे से काम नहीं करती, तो क्या बन गई? क्लमजी बन गई, कम्बरसम बन गई, बोझिल बन गई, कोई काम तो करती नहीं, इस तरीके से अगर कहना हो, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स इसके लिए आ जाएँगे। अनरूली जो होता है, देखो अनरूली बात नहीं मानता तो कैसा होगा? बात नहीं मानता इसलिए कैसा होगा? वाइल्ड होगा, उस पर कोई रूल नहीं कर सकता ना, इसलिए वाइल्ड होगा। और इस तरह की सिचुएशन कैसी हो गई? केओटिक, मतलब आप कोई रूल ही नहीं कर पा रहे, बड़ी अजीब सी स्थिति हो गई, कंफ्यूजिंग, केओटिक, ठीक है, अस्त व्यस्त स्थिति हो गई, केओटिक हो गया। और अच्छा मैंने आपको वर्ड्स बताए थे कुछ, बॉइस्टरस, बॉइस्टरस बताया था, फ्रॉलिक्सम बताया था, एंड रॉलिकिंग किसके लिए बताया था? मैंने कहा था कुछ बच्चे जो खूब शोर शराबा कर रहे हैं, रूल नहीं कर सकते आप उन पे, मना करोगे तो और चिल्लाएँगे। ऐसे प्लेयर्स, ऐसे कस्टमर्स, ऐसे चिल्ड्रन जो खूब शोर मचा रहे हैं, नॉइसी, एनर्जेटिक है, उनके लिए कौन से वर्ड्स पढ़े थे हमने? ये सारे बॉयस्टर्स, रोलिक्सम और रॉलिकिंग, ये सारे वर्ड्स पढ़े थे, ठीक है। अच्छा, ऑब्स्ट्रिपुरस हमारे पास एक वर्ड है, ऑब्स्ट्रीपुरस, इसको बहुत अच्छे से देख लें, शायद हमने पहले नहीं किया है। ऑब्स्ट्रिपुरस भी इसी से रिलेटेड है। अगर कहीं पर कोई मेला लग रहा है मान लो, या फिर किसी सेल में आप चले गए, किसी मॉल में चले गए, कैसे आवाजें आती रहती है, तो नॉइसी होता है और डिफिकल्ट टू कंट्रोल होता है, ठीक है। इस तरीके का हल्ला अगर कहीं मच रहा है तो नॉइसी और एनर्जेटिक के लिए आते हैं। अच्छा, ऑब्स्ट्रिपुरस जो है नॉइसी और अनेबल टू कंट्रोल, तो ये सारे वर्ड्स हो जाएँगे इसके लिए, ठीक है। अच्छा, वंडरस, वंडरस, कोई चीज वंडरस तब होगी जब वो बहुत ही ज्यादा एस्टोनिशिंग होगी, आश्चर्य होगा आपको उसको देख के, एस्टोनिशिंग होगी और ब्यूटीफुल होगी, है ना। ब्यूटीफुल होगी तो कैसी होगी? मेस्मराइजिंग होगी। इसको हम यहीं स्टॉप करेंगे क्योंकि हम ब्यूटीफुल, एनर्जेटिक, इनसे रिलेटेड बहुत सारे शब्द देख चुके हैं पहले, बार बार रिपीट करने से फायदा नहीं है, ठीक है। मेस्मराइजिंग होगी, मार्वेलस होगी, ठीक है। अच्छा, बफ किसको कहते हैं? बफ कहते हैं ऐसे व्यक्ति को who is interested in a particular subject, ऐसा व्यक्ति जो कि इंटरेस्टेड होता है इन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में इंटरेस्टेड होता है, मतलब फिर वो क्या होगा, उसका एक्सपर्ट होगा ना, उसका स्पेशलिस्ट होगा। तो हम पहले तो क्या करते हैं, कॉमन वर्ड लेते हैं, वो क्या होगा, उस पर्टिकुलर फील्ड का एक्सपर्ट होगा और क्या होगा, स्पेशलिस्ट होगा। एक बार कॉमन वर्ड आ जाता है तो फिर सिनोनिम याद करने में दिक्कत नहीं होती। वो स्पेशलिस्ट है इसलिए आप क्या कहोगे, वो कनौशर है। कनौशर कौन होता है? कनौशर होता है जिसको पर्टिकुलर आर्ट का या पर्टिकुलर ड्रिंक का, पर्टिकुलर खाने का नॉलेज होता है, ठीक है। वो, अ, स्पेशलिस्ट होता है, जज होता है उसका, है ना। और इसी के लिए आप वर्ड ले सकते हो कॉग्नोशेंटी, एक वर्ड अपने पास है कॉग्नोशेंटी, इसका साउंड श है, कॉग्नोशेंटी, ठीक है। एंड एफिशियोनाडो हमारे पास एक वर्ड है, एफिशियोनाडो, ये सारे वर्ड्स एक्सपर्ट के लिए आ रहे हैं, ठीक है, एफिशियोनाडो। अच्छा, जो हैवी है, अब हैवी के लिए अपने पास वर्ड है भाई, भारी है ना, ये भारी है तो हम एक काम करते हैं व्यक्ति से ले लेते हैं। अगर व्यक्ति मोटा तगड़ा है, भारी है, तो आपको मैं रिवी-, रिवीजन करवा देती हूँ। बेस्ट वर्ड हमने पढ़ा था, हमने वर्ड पढ़ा था पाउंची, याद आ रहा है आपको? पाउंची पढ़ा था। और हमने वर्ड पढ़ा था कॉर्प्यूलेंट, फिर मैंने आपको ये भी बताया था ये तो कॉर्प्यूलेंट है, ये तो मोटा तगड़ा है, फैटी है, कॉर्प्यूलेंट। तो फिर ऑप्यूलेंट क्या होता है? फिर याद करो जो ऑप्यूलेंट होता है वो रिच होता है, लेविश होता है, लग्जरियस होता है, स्प्लेंडेड होता है। याद आ गया वो सारे वर्ड्स, ठीक है। ऑप्यूलेंट वेल्दी होता है और ये है कॉर्प्यूलेंट। चलो पॉन्डरस का मीनिंग क्या है भाई? ये भारी से रिलेटेड था ना, slow and clumsy because of being heavy, तो हैवी इसका आंसर हो जाएगा डी। चलो नेक्स्ट देखते हैं, रिडिक्यूल। रिडिक्यूल हमने यूज किया था रिडिक्यूल को मजाक उड़ाने के लिए, तो रिडिक्यूल में कौन कौन से वर्ड थे बताओ? डिराइड था, इसको देखना पीछे बहुत बार आया हुआ है। डिराइड हो गया, मॉक हो गया, टॉन्ट हो गया, ठीक है, ये सारे वर्ड्स देखे थे आपने। फिर हमने इससे वर्ड याद किया था कैरिकेचर, ठीक है, मजाक उड़ाना, उसके लिए सारे वर्ड्स हैं, ठीक है। तो डेरिजन, डेरिजन इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि डेरिजन का मतलब भी यही होता है। अब देखो पैथोलॉजी में तो क्या है, आप किसकी पढ़ाई करते हो? स्टडी ऑफ अ डिजीज, जांच कराने जाते हैं ना हम पैथ लैब में, तो पैथोलॉजी बीमारी की जांच की पढ़ाई। जो रिजोल्यूट होता है बच्चों वो डिटर्मिन्ड होता है, ठीक है, डिटर्मिन्ड होता है। अब डिटर्मिन्ड है तो ये वर्ड्स याद करो, वो टिनेशियस है, हार नहीं मानता है, वो टिनेशियस है और वो इनडिफैटिगेबल है, ठीक है, वो हार नहीं मानता है, इसलिए ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे। एंड स्टेडफास्ट बहुत बड़ा है वर्ड, स्टेडफास्ट आप लिख सकते हैं, ओके। एंड पर्टिनेशियस, पर्टिनेशियस, ठीक है। वैसे तो बहुत सारे वर्ड्स हमारे पास और भी अन, अनवेवरिंग है, अनयील्डिंग है, ठीक है। डेरिवेशन, डे, देखो डे, डेरिवेशन किससे बना है बच्चों? डिराइव से। अब जब आप कहते हो कि ये शब्द पर्टिकुलर लैंग्वेज से डिराइव किया गया है, मतलब वहां से क्या हुआ है, ओरिजिनेट हुआ है। डिराइव किया है मतलब आपने ओरिजिनेट किया है और वहां से एक्सट्रैक्ट किया है, उसको वहां से लिया है पर्टिकुलर भाषा से, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया डेरिजन। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गैलीवेंट। गैलीवेंट का भी मतलब है आपका रोम, ठीक है, घूमना, एकदम इधर उधर घूमना, तो रोम हो गया, रैम्बल हो गया। अब इसको बार बार नहीं लिखेंगे, अभी थोड़ी देर पहले देखा था, स्ट्रॉल देखा था, परएम्बुलेट देखा था, एम्बल देखा था, वहीं पे मैंने आपको मिएंडर वर्ड बताया था। तो देखो इस तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की इतनी इंपॉर्टेंस है। गैल का मतलब होता है बच्चों जिद्दी, है ना, गुस्ताखी करना, जिद्दी गुस्ताखी। तो ऐसा व्यक्ति कौन हो जाएगा? इम्प्यूडेंट, पढ़ा था आपको याद है। ऐसा व्यक्ति कौन होगा? ऑडेशियस होगा, जिद्दी है ना, आप उसको लिख सकते हैं जिद्दी और गुस्ताख, जिसको शर्म नहीं आ रही है बिल्कुल भी, शर्म नहीं आ रही है तो मतलब उसके अंदर टिमेरिटी है, वो बोल्ड है। वो कैसा व्यक्ति है? बोल्ड है और उसके अंदर टेमेरिटी है। हमने एग्जाम्पल भी लिया था इसका कि अगर किसी बच्चे को पापा ने कोई गलत काम करते हुए देख लिया और वो बेशर्मी से कह रहा है हाँ मैंने किया है, तो क्या करोगे आप, है ना? तो इस तरीके से आप कहेंगे कि वो जिद्दी और बेशरम है। और एफ्रेंटरी, इसको आप ऐसे याद कर लो, फ्रंट, एकदम फ्रंट में खड़ा होके कह रहा है हाँ मैंने की है चोरी, क्या कर लोगे आप, तो बड़ा जिद्दी है, बेशर्म है, ठीक है। एफ्रंट, एफ्रेंटरी मतलब गुस्ताखी, ठीक। अब जो ब्रेव होगा वो कैसा होगा? वेलिएंट होगा, करेजियस होगा, ठीक है, एंड वेलोरस, हीरोइक, वेलोरस हो जाएगा, हीरोइक हो जाएगा, ठीक है, ये सब। अच्छा, इसका उल्टा देखे तो अगर व्यक्ति कैसा है, अगर व्यक्ति कायर है तो आप क्या कहेंगे? वो टिमिड है, ठीक है, डास्टार्ड है, ओके, और आपका डास्टार्ड है और कावर्ड है, ठीक है। जिद्दी के लिए अपने पास एक वर्ड और है ना, मैलापर्ट। मैलापर्ट भी जिद्दी होता है। अच्छा, जो जिद्दी है वो किस तरीके का लाए बोलेगा? वो ब्रेजन लाए बोलेगा, सफेद झूठ, और वो ब्लेटेंट, एकदम स्पष्ट होगा, ठीक है, ऐसे याद करो। कैसा झूठ बोलेगा? एकदम साफ साफ, छुपाएगा कुछ भी नहीं, तो ब्रेजन लाई बोलेगा, वो ब्लेटेंट होगा, तो नोटिसेबल होगा। नोटिसेबल होगा तो ऑब्वियस याद करो, जो ऑब्वियस है, जो नोटिसेबल है वो क्या है? वो है आपका कॉन्स्पिक्यूअस। कॉन्स्पिक्यूअस मतलब जो इजीली नोटिस किया जा सकता है। जो कॉन्स्पिक्यूअस है उसका उल्टा देखो, जो छुपा हुआ है वो क्या है? वो है आपका डिस्गाइज्ड है, कैमोफ्लेज्ड है, कंसील्ड है, हिडन है, सीक्रेट है, डिस्क्रीट है। डिस्क्रीट कौन सा? डबल ई वाला। अगर डबल ई वाला नहीं है, D I S C R E T वाला है, तो उसका मतलब हो गया सेपरेट और इंडिविजुअल, ठीक है। एक वर्ड को पकड़ के काफी सारे शब्द याद किया करो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ग्लिब, जो ग्लिब होता है वो फ्लुएंट है, फ्लुएंट है, क्लियर है। किसमें भाई? स्पीच में। जो ग्लिब है वो फ्लुएंट है, क्लियर है और कैसा है? इलोक्वेंट है, एकदम स्पष्ट बोलता है, ठीक है। तो वो क्या है भाई? इनआर्टिकुलेट है, इम्प्लॉजिबल है, इजी है या सिंसियर है? तो देखो इनआर्टिकुलेट का मतलब तो होता है not able to, not able to express, अब चाहे वो बोलने में हो चाहे लिखने में हो, अगर मैं अपनी बात को अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पा रही, it means I am not eloquent in speech, ठीक है, इनआर्टिकुलेट। क्योंकि आर्टिकुलेट का मतलब देखो, जो, जो इलोक्वेंट है ना वो आर्टिकुलेट कर सकता है, अच्छे से अपनी बात को समझा सकता है, तो वो कैसा स्पीकर है, वो इलोक्वेंट स्पीकर है। मान लीजिए कोई सेल्स एंड मार्केटिंग कंपनी है, अब उनको कुछ बंदे चाहिए, अब उनको कैसे लोग चाहिए होते हैं जो क्लाइंट से एकदम अच्छे से बात कर सके और अपना प्रोडक्ट बेच के आ जाए, अपनी स्कीम को बेच के आ जाए, तो इलोक्वेंट स्पीकर्स चाहिए उनको, who can articulate their feelings, ठीक है, and thoughts. Implausible, not easy to believe, कुछ ऐसा जो नॉट इजी टू बिलीव, जिस पे भरोसा करना बहुत मुश्किल हो, ठीक है, तो आप कहते हैं इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल, क्रेड किससे बना है? क्रेड का मतलब होता है फेथ, ठीक है, मतलब जिसपे आप भरोसा नहीं कर सकते, ओके। जो इजी है भाई देखो, अगर ग्लिब है व्यक्ति, फ्लुएंट है, क्लियर है, तो इजी है ना वो चीज आपके लिए समझना, है ना। और जो सिंसियर है वो कैसा है? जो सिंसियर है वो तो इनजेन्युअस है, क्योंकि उसको कोई लीपापोती आती ही नहीं है, वो तो एकदम कैसा है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सिंपल व्यक्ति है, ठीक है, वो फैब्रिकेटेड नहीं है, वो जेन्युइन है, जेन्युइन है। और आपने एक वर्ड पढ़ा था फेंड, उसमें यू एन लगा दो और F E I G N E D, याद आ रहा है आपको? फेंड, फेंड वर्ड मैंने आपको बताया था, अगर कोई व्यक्ति बहाना करता है, पार्टी में नहीं जाना, शादी में नहीं जाना या पढ़ाई नहीं करनी, उसकी वजह से कहता है मेरे पेट में दर्द है, मेरे सर में दर्द है, मैं जा नहीं पाऊंगा, तो बहाने बना रहा है। लेकिन ये तो कैसा है, सिंसियर है, एकदम भोला भाला है, है ना। यहाँ से याद करो, अगर आपकी, आप इलोक्वेंट हो, आर्टिकुलेट हो, आपकी स्पीच एकदम क्लियर है, तो भाई कैसी है, लिम्पिड है, ल्यूसिड है, पेल्यूसिड है, याद आ रहा है? जो लिम्पिड है, ल्यूसिड है, पेल्यूसिड है, वो कैसी होगी, लेजिबल होगी, इंटेलिजिबल होगी और डेसिफरेबल होगी। ऐसे याद करो। इसको अपोजिट देखो, अगर वो मेरे लिए क्लियर नहीं है, क्लियर नहीं है तो क्या हो जाएगी, ओपेक हो जाएगी, वेग हो जाएगी, इम्परमिएबल हो जाएगी, इम्पेनेट्रेबल हो जाएगी और इम्परवियस हो जाएगी। इसकी स्पेलिंग लिख देती हूँ मैं, इम्परवियस हो जाएगी। फिर याद करो मैंने कहा था अगर मौसम वेग है, क्लियर नहीं है, अस्पष्ट है, तो वो क्या हो जाएगा, वो नेब्यूलस हो जाएगा, क्लाउडी हो जाएगा, हेजी हो जाएगा, मर्की हो जाएगा, मिस्टी हो जाएगा, फॉगी हो जाएगा और स्मॉगी हो जाएगा। ये सब प्रीवियस क्लासेस में हम देख चुके थे, ठीक है। इस तरीके से आप वर्ड्स को बहुत सारे इकट्ठे करके याद किया करो तो वो इजी हो जाएगा ना आपके लिए, क्योंकि वो डेसिफरेबल है, इजी है, लिम्पिड है, ल्यूसिड है, क्लियर है, साफ साफ पता लग रहा है। फिर क्लियर से याद करो, मैंने आपको एक वर्ड बताया था डायफेनस। डायफेनस मैंने कहा था एक कपड़ा है जिसके आर पार देखा जा सकता है, तो वहां भी ट्रांसपेरेंसी है, क्लियर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विम्सिकल वर्ड दे रखा है बच्चों आपको।
विम्सिकल मैंने आपको बताया था स्ट्रेंज वाली लिस्ट में, है ना, स्ट्रेंज वाली लिस्ट में बताया था। अब जो विम्सिकल होते हैं ना वो मनमौजी होते हैं एकदम, मतलब ये सीरियस नहीं होते, ये मनमौजी लोग हैं, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज होंगे देखो वर्ड्स, और ये सीरियस नहीं होते बिल्कुल भी, ठीक है। तो अब ये कैसे होंगे, थोड़े अजीब होंगे ना, अजीब होंगे, सनकी होंगे, क्योंकि अनप्रिडिक्टेबल है, कभी कैसे रहते हैं कभी कैसे रहते हैं। तो वो स्ट्रेंज वाली एक तो पूरी लिस्ट आ गई आपकी, स्ट्रेंज हो गया, पिक्यूलियर हो गया, है ना, सारे नहीं लिखूँगी, बिजार हो गया। और आप थोड़े से इंपॉर्टेंट वर्ड जरूर देख लो, आइडियोसिंक्रेटिक, ये वर्ड आपको मैंने लिखवाया था उसमें, और मैंने लिखाया था आपको कैप्रिशियस, ठीक है, कैप्रिशियस था, और एक्सेंट्रिक, एक्सेंट्रिक हो गया, फ्रीकिश हो गया, ओके। कैप्रिशियस, कैप्रिशियस मैंने आपको बताया था, आप इसको ऐसे याद कर लो कि अरे आज तुमने कैपरी पहन ली, बड़े अजीब लग रहे हो, तो अजीब, सन की, उससे रिलेटेड ये सारे वर्ड्स हैं। तो फिर आप याद करो कि कैपेशियस क्या था बच्चों, जो कैपेशियस था ना वो स्पेशियस था, खूब जगह है उसके अंदर, जो स्पेशियस है वो रूमी है, है ना, बहुत सारी चीजें आ सकती है, और वो कैसा है, वॉल्यूमिनस है, मतलब बहुत बड़ा है, वॉल्यूम खूब है, है ना। ये सारे वर्ड्स आ जाएँगे स्पेस के लिए। तो चलो बताओ, वो विमिसिकल का आपसे पूछ रहा है सिनोनिम, तो वीक है क्या वो? जो वीक होता है वो तो फीबल होता है ना, जो फीबल है वो ब्रिटल है, याद आ रहे हैं सारे वर्ड्स? मैंने कहा था अगर कोई चीज बहुत दुर्बल है तो वो टूट जाएगी, टूट जाएगी तो वो ब्रिटल है, और फ्रेजाइल है, फ्रेल है, फ्रेजाइल है और डेलिकेट है। जैसे कोई कांच का ग्लास है, कोई कांच की चीज है, वो इतनी वीक है कि टूट जाएगी, ठीक है। अब दूसरी तरह, तरह से भी देख लेते हैं हम, ये तो हो गया भाई उसका मटेरियल बड़ा डेलिकेट है, गिरते टूट जाएगा। अगर व्यक्ति दुर्बल है तो उसको मान लो एक छोटे से बुखार ने क्या कर दिया, इनकेपेसिटेट कर दिया। याद आ रहे हैं सारे वर्ड्स? मैं बार बार इसीलिए बोलती हूँ ताकि आप कनेक्शन बना पाओ। उसको एक हार्ट अटैक ने, एक बीमारी ने, एक फीवर ने इनकेपेसिटेट कर दिया, दुर्बल बना दिया, या फिर उसको एनफीबल कर दिया, या फिर उसको डिक्रेपिट कर दिया, मतलब जर्जर हालत में कर दिया, अच्छी हालत नहीं है उसकी, डिक्रेपिट कर दिया, और इनर्वेट कर दिया, जैसे धूप ने कमजोर बना दिया वही व्यक्ति को, है ना, इनर्वेट कर दिया। अब डिक्रेपिट से याद करो, मैंने डिक्रेपिट से बताया था अगर कोई चीज ओल्ड कंडीशन में है, जीर्ण शीर्ण अवस्था में है, तो कैसी है, डायलैपिडेटेड है, डायलैपिडेटेड है, रैमशैकल है, और टम्बल डाउन है और डिक्रेपिट है, है ना। हो गया कनेक्शन बन गया। चलो जो रेस्पेक्टफुल है बच्चों, रेस्पेक्टफुल का मतलब है आदरपूर्ण, है ना। आदरपूर्ण है तो डेफरेंशियल इसके लिए वर्ड अपने पास है, डेफरेंशियल है। और अभी आपने पिछले कुछ क्वेश्चन में देखा था जिसमें सैक्रिलीजियस वर्ड आया था, तो मैंने आपको बताया था रेवरेंस, रेवरेंट, भाई वो रेवरेंस था, इसको आप नाउन बना दो, है ना, वो रेवरेंस था, ये आपका एडजेक्टिव हो गया रेवरेंट। और अच्छा, व्यक्ति अगर कैसा है, महिलाओं के प्रति अगर आदर रखता है, ठीक है, उनको रिस्पेक्ट देता है, तो उसको आप क्या कहेंगे, शिवैलरस कहेंगे। मतलब व्यक्ति कैसा है भाई, एक बात सोचो, जो व्यक्ति शिवैलरस है, सोच के देखो उसकी कैसी, आ, कैसा नेचर उसका होगा, तो वो उदार होगा। इससे हम कुछ कनेक्ट करते हैं तो वो जनरस भी हो जाएगा। अब जनरस है तो बिनाइन, काइंड, कोर्टियस, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे, ठीक है, इसलिए मैं सारे नहीं लिख रही हूँ यहाँ पे। अच्छा एक बात देखो, अब इस तरह का जो व्यक्ति क्योंकि वो उदार है, तो आपको नहीं लगता कि वो सॉलिसिटस होगा? अब सॉलिसिटस को मैंने कैसे बताया था आपको, ये केयरिंग होता है, ये दूसरों का ख्याल बहुत रखता है, बोलने से पहले भी ख्याल रखेगा कहीं सामने वाले को दुख ना पहुंच जाए, है ना, कुछ करने से पहले भी ख्याल रखेगा कि मैं इसको बॉदर तो नहीं कर रहा हूँ, कहीं मैं इसको परेशान तो नहीं कर रहा हूँ। तो ये केयरिंग है। जो केयरिंग होते हैं वो ओबे भी तो करते हैं, ओबेइंग भी होते हैं, है ना। तो सॉलिसिटस हो गया। और फिर आपको याद है कितनी बार हमने पढ़ा वर्ड कंसीडरेट, कंसीडरेट भी कौन होगा, जो दूसरों को परेशान नहीं करता, काइंड होता है, ख्याल रखता है सबका, है ना, कंसीडरेट। इसका ऑपोजिट हो जाएगा इनकंसीडरेट, ठीक है, इनकंसीडरेट। एक और वर्ड याद यहाँ पर करेंगे, सबसर्विएंट, सब सर्विएंट, ठीक है, सबसर्विएंट ये होता है ओबेइंग, जो ओबे बहुत करता है, बात मानता है सबकी, तो सबसर्विएंट हो जाएगा। ह्यूमिलिएटेड का मतलब है अपमानित, तो जो ह्यूमिलिएटेड है वो एम्बैरेस्ड है ना भाई, इसके लिए हमारे पास वर्ड आ जाएगा एम्बैरेस्ड। वो एम्बैरेस्ड है, अपमानित है और मोर्टिफाइड है, मोर्टिफाइड। साथ साथ लिखेंगे तो ही समझ में आ जाएगा, है ना। अब देखो फनी, फनी ये विमसिकल है तो स्ट्रेंज है, पिक्यूलियर है, समझ ही नहीं आता, अजीब ही है, तो मतलब थोड़ा फनी भी हो गया। कहा था ना आपको, यहाँ बताया था मनमौजी है, मनमौजी है मतलब सीरियस नहीं रहता। अब अम्यूजिंग है तो कभी-कभी गुस्सा भी आ जाता है इस पे, अनोइंग भी है, ओके। तो फनी तो इसका आंसर हो जाएगा, लेकिन फिर हम ये भी ना भूलें कि फनी के लिए हमने पहले वर्ड पढ़ रखे हैं। आप याद करो हिलेरियस वर्ड आपने पढ़ा था, हिलेरियस फनी है, ठीक है। और हिस्टेरिकल साफ साफ वर्ड आया था अंडरलाइन किया हुआ अपने क्वेश्चन में, जो हमने पिछली क्लासेस में करें, हिस्टेरिकल। और अप्रोरियस भी होगा, अप रोरियस है ना, रोर से याद कर लो, जैसे रोर क्या होता है, शेर, शेर दहाड़ता है ना, तो बहुत हंस हंस के मान लो कोई बात कर रहा है तो अपरोरियस, अपरोरियस ह्यूमर भी कहा जाता है, खूब जोर जोर से आवाजें आ रही हैं। एंड चक्कलसम हमारे पास एक वर्ड है, अच्छा वर्ड है चक्कलसम, ठीक है, ये भी इसी लिस्ट में ऐड कर ले, आंसर हमारा हो गया फनी। आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट देखते हैं। इंस्टिगेट का मतलब होता है उकसाना, किसी चीज के लिए उकसाना, भड़काना, उकसाना या भड़काना, ठीक है। तो अगर हम इंस्टिगेट कर रहे हैं तो हम कुछ इंसाइट कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं, इंसाइट कर रहे हो आप, किसी चीज को ट्रिगर कर दिया है ना, और प्रोवोक कर दिया, ओके, किसी चीज को बढ़ा दिया ना, परसुएड कर दिया, एनकरेज कर दिया, है ना, परसुएड भी हो जाएगा, मना लिया आपने कुछ करने के लिए, एनकरेज भी हो जाएगा, डिपेंड करता है। देखो बार बार मैं आपसे यही कहती हूँ कि ऑप्शन वो आपसे किस तरीके के पूछता है उस पर डिपेंड करता है। प्रमोट, प्रमोट भी आएगा फिर तो। चलो डिटरेंस, डिटरेंस का मतलब है किसी भी तरीके का ऑब्स्टेकल, ऑब्स्टेकल है तो फिर हिंड्रेंस भी होगा भाई, है ना। अगर कोई ऑब्स्टेकल है, रुकावट है, बाधा है, कोई चीज जो रोकती है उसको, तो उसके लिए अवॉइडेंस है और इम्पेडिमेंट है, इम्पेडिमेंट है, अवॉइडेंस है, ओके, ऑब्स्टेकल की तरह काम करता है। एंड थ्वार्टिंग, अब जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं, ज्यादा दूर क्यों जाएँ। अगर किसी व्यक्ति के पास आपको पता है कि तलवार है या फिर छुरी है या फिर कोई बंदूक है, तो वो एक डिटरेंस का काम करेगी ना, उसके पास जो चीज़ है ऐसी हार्मफुल चीज़ है, वो एक डिटरेंस का काम करेगी, ऑब्स्टेकल बन के खड़ी हो जाएगी कि मैं उसको नुकसान ना पहुंचाऊं, क्योंकि मुझे डर है कि अगर मैं उसको कुछ बुरा भला कहूँगी तो वो मुझे नुकसान पहुँचा सकता है। तो उसके पास जो चीज़ है वो उसके लिए डिटरेंस का काम कर रही है, हिंड्रेंस का काम कर रही है हमारे लिए, ठीक है। तो ये सारे वर्ड हो जाएँगे। सेटल करना मतलब आपने कोई चीज सेटल कर दी तो उसको सॉर्ट आउट कर दी, डिसाइड कर दिया, बहुत आसान है, आपने उसको सॉर्ट आउट, सॉर्ट आउट कर दिया, सॉर्ट आउट कर दिया मतलब कंक्लूड कर दिया, उसका कंक्लूजन दे दिया, है ना, उसका, उसको बिल्कुल सॉर्ट आउट कर दिया, डिसाइड कर दिया, तो रिजॉल्व कर दिया, है ना, रिजॉल्व भी कर दिया कोई इश्यू।
चलो रिजॉल्व कर दिया। अब रिकंसाइल अपने पास एक वर्ड है, रिकंसाइल। जैसे क्या करते हैं हम रिकंसाइल किसी झगड़े को, किसी झगड़े को अगर मैंने रिकंसाइल कर दिया तो उसको सेटल कर दिया, खत्म करा दिया कि भाई लड़ाई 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 माफ करो, कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो रिकंसाइल हो गया। रेज का मतलब क्या है भाई, इंक्रीज करना, ब्रिंग अप, अपलिफ्ट कर दिया किसी चीज को ऊपर, ठीक है, और एलिवेट कर दिया, एलिवेट कर दिया। एंड कंप्लेसेंस का मतलब क्या है भाई, देखो कंप्लेसेंट मैंने आपको वर्ड बताया था मेलिएबल, जो मेलिएबल था वो प्लायंट था, कंप्लेसेंट था, एमिनेबल था, एमिएबल था, अकोमोडेटिंग था, और आपका, अ, यर्निंग, अ, आपका यील्डिंग हो जाएगा, ठीक है। ऐसे लोग जो आसानी से झुक जाते हैं, तो फिर वर्ड्स याद करो सब में सिर्फ कौन होगा जो आसानी से इन्फ्लुएंस हो जाता है, ठीक है, तो उस तरह के लोग। अब जो कंप्लायंस है वो तो क्या हो गया, ओबीडियंस हो गया, मतलब आज्ञा मानना हो गया, ठीक है, तो ओबीडियंस हो गया। और सबसर्वियंस, अब देखो आप कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। अभी आपने यहाँ पे वर्ड पढ़ा था सबसर्विएंट, किस लिए पढ़ा था? मैंने आपसे कहा था कि ये लोगों की बात मानते होंगे, ऑबे करते होंगे, तो यहाँ टी लगा दिया था, यहाँ क्या लगा दिया, सीई लगा दिया, और उसी से देखो कनेक्ट करके ओबीडियंस हो गया, ठीक है। और डोसाइलिटी, बात मानना, तो वही ऑबे करना हो गया, ठीक है। और ऑब्सिक्यूअस वर्ड मैंने आपको लिखवाया था एक, ऑब्सिक्यूअस कौन होता है? ऑब्सिक्यूअस चापलूसी करता है, यस सर यस सर करता है, तो ऑबे करता है, तो ऑब्सिक्यूअस भी हो जाएगा, है ना, ऑब्सिक्यूअस। और एमिनेबल था तो उससे वर्ड बना लो, एमिनेबल था तो एमिनेबिलिटी हो जाएगा वहां पर, ठीक है, एमिनेबिलिटी हो जाएगा। चलो अब पूछा था आपसे इंस्टिगेट, इंस्टिगेट था किसी चीज को बढ़ाना, ट्रिगर करना, आंसर क्या हो जाएगा, रेज, आपने रेज कर दिया, उसको बढ़ा दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डोमिसाइल कितनी बार पढ़ा? डोमिसाइल आवास होता है, आवास होता है तो फिर अकोमोडेशन होगा, ठीक है, रेजिडेंस होगा, रेजिडेंस हो जाएगा, अबोर्ड हो जाएगा, अबोर्ड है, रेजिडेंस है, जहां कोई व्यक्ति रहता है उसका आवास है, ठीक है। और आपका ड्वेलिंग हो जाएगा, ड्वेलिंग है, हैबिटेशन है, ओके। अच्छा यहाँ पे एक वर्ड और याद करो आप, इसी से कनेक्ट करके एक वर्ड याद करो, नीश। ओके, ये किसी का क्या बताता है, किसी का एनवायरनमेंट कैसा है, तो वो भी तो उसका घर ही है ना, उसका आवाज ही हो गया ना भाई, कैसी, कैसा वहाँ का टेम्परेचर है, कैसा वहाँ का टेरेन है, ये सब चीजें। तो नीश, पर्टिकुलर नीश में पर्टिकुलर स्पीशीज रहती हैं, ठीक है, सबका अपना एक आवास होता है, ये आप एनवायरनमेंट में पढ़ेंगे, तो ये भी एक तरीके से आवास ही हो गया, है ना। तो देखो वाइल्ड जो होता है वो डोमेस्टिकेटेड नहीं होता, इसलिए कैसा होता है भाई, फियर्स होता है। जो वाइल्ड है वो जंगली है, डोमेस्टिकेटेड नहीं है ना, इसलिए वो अनटेम्ड है, मीन्स अनकंट्रोल्ड है। ओके, अच्छा डिक्टेटर, डिक्टेटर के वर्ड हमने पढ़े हैं, डिक्टेटर टायरेंट होता है, याद है आपको वो फादर वाला मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था। अगर एक पापा बहुत मॉडर्न है तो क्या कहेंगे, बेटा खूब इंजॉय करो, पार्टी वार्टी करके आओ, तो वो कैसे होंगे, लिबरल होंगे, मॉडर्न होंगे और आपके परमिसिव होंगे, ठीक है। लेकिन ये टायरेंट है और क्या हो जाएगा, डिस्पोट हो जाएगा। फिर हिटलर बताया था आपको, हिटलर बताया था और मार्टिनेट बताया था। फिर मैं बोल के बता रही हूँ आपको वर्ड्स, वो अथॉरिटेरियन होंगे, टोटलिटेरियन होंगे, ठीक है। चलो होम आंसर हो गया, देखो होम। और इविक्ट, इविक्ट का मतलब होता है कहीं से बेदखल कर देना, जैसे किराएदार ने पैसे नहीं दिए उसको बाहर निकाल दिया, ठीक है, किसी ने अपने बच्चों को जायदाद से बेदखल कर दिया तो बाहर निकाल देना, बेदखल कर देना, इविक्ट का मतलब होता है। तो आपने क्या कर दिया भाई, एक्सपेल कर दिया, ठीक है, इजेक्ट कर दिया। जैसे आप पेन ड्राइव निकालते हो ना तो आपको वहां दिखता है लैपटॉप में eject, eject your pen drive, और रिमूव कर दिया। तो ये सारे वर्ड्स हो गए आपके इविक्ट के लिए, है ना। फिर अच्छा याद करो, मैंने आपको कुछ बताया था छीन लेने के लिए, एक्सप्रोप्रिएट वर्ड याद है आपको, एक्सप्रोप्रिएट जिसका मतलब है छीन लेना, ठीक है। फिर आप देखो याद करो वर्ड कॉन्फिस्केट वर्ड था, कॉन्फिस्केट था, सीज था, है ना। मैंने कहा अगर किसी भी स्कूल में ये रूल निकल गया, किसी के बच्चे में के फैन में आ, के बैग में मोबाइल फोन मिलेगा तो उसको सीज कर लिया जाएगा, कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, कुछ भी ऐसी चीज मिली तो उसको जब्त कर लिया जाएगा, ठीक है। एंड सीक्वेस्ट्रेट वर्ड भी उसी में मैंने आपको लिखवाया था, ठीक है। सीक्वेस्ट्रेट, सीक्वेस्ट्रेट वर्ड का मतलब भी है छीन लेना या जब्त कर लेना, ठीक है। अब ये वाला जो सीज है ना बच्चों, ये तो जब्त कर लेना है, तो फिर वहीं की वहीं आप याद रखो कि ये वाला जो सीज होगा सी ई ए एस ई, जिसका मतलब होता है स्टॉप, ठीक है, हॉल्ट, रुक जाना, सीज मतलब स्टॉप या एंड, सीज, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये हो गए सारे, नेक्स्ट देखते हैं।
जार्ड नेक्स्ट वर्ड अपने पास है जिसका मतलब होता है डैमेज्ड। भाई डैमेज किसी चीज से आपको चोट लग गई, ठीक है, कोई चीज चोट लगने से खराब हो गई। अब माचो का मतलब होता है मैनली, ठीक है, एकदम एकदम शक्तिशाली, मैस्कुलिन, अग्रेसिव, जिसके अंदर करेज है, स्ट्रेंथ है, तो आप उसको बोलेंगे कि भाई बिल्कुल पुरुष जैसा, तो मैस्कुलिन। आप कहते भी है ना कि उसकी चाल एकदम मैनली है, तो आप कह सकते हैं कि वो एकदम आदमियों की तरह चलता है, चलती है, है ना, आदमियों की तरह चलती है, तो मैनली है, मैस्कुलिन है। एंड लेडिश, लेडिश ये भी मैनली ही होगा। ओके चलो, असेंटेड का मतलब है, देखो असेंट देना मतलब स्वीकृति देना, स्वीकृति देना मतलब आपने उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया है, एक्सेप्ट कर लिया, अप्रूव कर दिया, आपने सैंक्शन कर दिया, ओके, और आपने वैलिडेट कर दिया। अच्छा, सैंक्शन का एक मतलब और होता है, जैसे सैंक्शन लगा दिए, है ना, मतलब रोक दिया किसी काम को करने से, सैंक्शंस लगते हैं ना अपने इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे, तो इस पर्टिकुलर चीज पे सैंक्शन लगा दिए मतलब रोक दिया, ठीक है, तो वैलिडेट भी हो गया। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, ऑल्टरकेटेड। ऑल्टरकेटेड का मतलब होता है बच्चों एकदम बहुत शोर शराबा करके लड़ाई झगड़ा करना, तो डिस्प्यूट हो गया, ठीक है। डिस्प्यूट है तो आप इसके लिए रैमी काउंटर टेम्प वर्ड याद रख सकते हैं। एक वर्ड रैमी है और एक है काउंटर टेम्प, ठीक है, counter temp. And yes one more word wrangle. Wrangle ये लड़ाई झगड़े के लिए आपके, आपके पास वर्ड है। अकॉर्डेड, देखो अकॉर्ड का, अकॉर्ड खाली अकॉर्ड देखे तो एक मतलब तो होता है गिव देना, और दूसरा अकॉर्ड का मतलब होता है अग्री करना, मैच करना, मैच करना या अग्री करना, मतलब दो चीजें एक जैसी लगती हो, ठीक है, मैच करना। तो भाई क्या है, अगर कोई चीज मैच कर रही है तो वो किसमें है, कंसेंसस में है, कंसेंसस है ना उनमें, ठीक है, और उनके अंदर कॉनकॉर्ड है, यूनैनिमिटी है, मतलब सबके विचार एक है, कुछ भी बेमेल नहीं है, असंगत नहीं है, सर्वसम्मति, तो यूनैनिमिटी हो गया। और कॉन्ग्रुएंस हो गया। कॉन्ग्रुएंस याद आ रहा है आपको? इससे एक वर्ड, मैंने आपको एक वर्ड लिखवाया था, देखो इससे कनेक्ट करना, मैंने आपको एक वर्ड लिखवाया था इनकॉन्ग्रुअस। इनकॉन्ग्रुअस वर्ड का मतलब क्या था? बेमेल, बेमेल और असंगत। आपको एग्जाम्पल भी दिया था कि ये कैसे बेमेल कपड़े पहने, है ना, शर्ट का कलर कुछ और है, पैंट का कुछ और है, और एकदम अलग कलर के जूते पहन लिए हैं। तो कॉन्ग्रुएंस तो क्या है, सब एक दूसरे से मिलती जुलती चीजें है, सब अग्रीमेंट में। यहाँ इनकॉन्ग्रुएंस में सब बेमेल था, असंगत था, ठीक है। और हर चीज किसमें, रैपर्ट और हार्मनी, मतलब क्या हो गया, rapport R A double P O R T and harmony में है, मिलती जुलती है सारी चीजें, तो ये वर्ड हो गया आपका अकॉर्ड, ठीक है। तो पूछा था हमसे जार्ड, ठीक है, जार्ड है डैमेज, डैमेज्ड चोट लगना, ओके। तो बच्चों देखो इतना पढ़ने से तो ये क्लियर नहीं होगा। जार्ड वर्ड का आपको एक और मीनिंग देखना होगा जिसका दूसरा मीनिंग होता है कुछ ऐसा जिसके लिए आप डिसएग्रीमेंट में होते हैं, आप उससे अग्री नहीं करते। क्यों? क्योंकि आप उसको रॉन्ग मानते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए किसी कमेटी ने कुछ कमेंट्स दिए, इंस्ट्रक्शंस दिए, कमेंट्स दिए, आपने कहा कि ये कमेंट्स जो हैं ये मेल नहीं खाते हैं, मैच नहीं करते हैं ओपिनियन से, कि जो आप ओपिनियन दे रहे हैं उसके विपरीत आप अपने कमेंट्स दे रहे हैं, तो वो डिसएग्रीमेंट में है, ठीक है, मतलब सहमत नहीं है, तो रॉन्ग है। अब रॉन्ग है तो बताओ उनके अंदर क्या होगा, डिस्प्यूट होगा ना, डिस्प्यूट होगा, लड़ाई झगड़ा होगा, इसलिए आंसर हो गया आपका ऑल्टरकेटेड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये वर्ड देखो अपना अभी भी आया था ब्लास्ट, ब्लास्फेमस, जिसके लिए मैंने आपको वर्ड लिखवाया था प्रोफेन, प्रोफेन था। अब केवल पीछे जाके देख लेना, सैक्रिलीजियस था, ठीक है, सैक्रिलीजियस हो गया। अच्छा, इम, इम, इम्पायस था और अनहोली था, ठीक है। चलो आंसर क्या हो गया आपका, डिसरेस्पेक्टफुल, निरादर कर रहे हैं ना, अ, भगवान से संबंधित चीजों का निरादर कर रहे हैं, होली थिंग का निरादर कर रहे हैं। जो ऑथेंटिक है बच्चों वो कैसा है, बोनाफाइड है, ठीक है, बोनाफाइड है, जेन्युइन है, और क्या है, लेजिटिमेट है, ये हमें पता है, लेजिटिमेट है, लॉफुल है, जेन्युइन है, ठीक है। चलो तो एक बार देखते हैं इसका उल्टा, हमारे पास कौन कौन से वर्ड्स हैं इसके, इसका ऑपोजिट अगर हम देखें तो इसका जो ऑपोजिट है वो फेक है, है ना, और मेलाफाइड है, और क्या है, आर्टिफिशियल है, जो झूठा है ना, नकली है, उसके लिए वर्ड्स हैं। और क्या था, फोनी था, याद करो साथ साथ, है ना। फिर क्या था, प्री टेक्सचुअल था, जो नकली है, दिखावटी है, और सूडो हो गया, ठीक है, और काउंटरफीट मैंने बताया था जाली या नकली नोट करेंसीज के लिए यूज होंगे, नकली हो गया, ठीक है, ठीक है। और फिक्टिशियस, फिक्टिशियस और फैब्रिकेटेड, झूठा हो गया तो फिक्टिशियस हो गया, एंड फैब्रिकेटेड, फैब्रिकेटेड मतलब लीपापोती कर दी, एविडेंस को चेंज कर दिया, तो फैब्रिकेटेड है तो फिर मैन्युफैक्चर्ड भी है, मैन्युफैक्चर्ड आपने धोखा देने के लिए एविडेंस को, किसी रिकॉर्ड को बदल दिया, चेंज कर दिया, तो वो सारे वर्ड्स हो जाएँगे, ठीक है। अच्छा, फेक है तो स्प्यूरियस, फ्रॉड्यूलेंट है, और बोगस, बोगस भी याद रखेंगे, बोगस भी काफी आता है। फ्रॉड्यूलेंट अभी हमने पीछे देखा ही था, है ना, और आपका स्प्यूरियस, स्प्यूरियस भी हो जाएगा।
ठीक है। अब अगर मैं वर्ब की बात करूं बच्चों, देखो एक तो फोर्ज्ड भी हो गया यहाँ पे, फोर्ज्ड, ये तो हो गए सब एडजेक्टिव्स। अगर मैं वर्ब की बात करूं, ठीक है, धोखा देना, तो क्या क्या वर्ड्स हो जाएंगे? किसी चीज को चेंज करना, फिडल हो गया, डिडल हो गया, जैसे रिकॉर्ड्स को बदल दिया, अमाउंट में हेरा फेरी कर दी, फिडल, डिडल, स्विंडल, ठीक है, किसी को डिसीव कर दिया, धोखा दे दिया किसी को, और डिसीट, डिसीव एंड डिसीट, ठीक है। ये सारे वर्ड्स याद रखेंगे, हालांकि हम ये सब कर चुके हैं, है ना। आप किसी के साथ ट्रिक करते हो तो वो भी धोखा देने में ही आता है, ट्रिक कर रहे हैं, ओके। बच्चों जो कॉस्टली है वो डियर है। अब डियर का एक मतलब, जब डियर किसी को आप प्यार से पुकारते हैं तो भी डियर कहते हैं, बट डियर का मतलब यहाँ एक्सपेंसिव भी है, ठीक है, एक्सपेंसिव हो गया। फिर इधर उधर के वर्ड्स देखते हैं, लेविश हो गया, ऑप्यूलेंट, अभी पूछा था ना आपसे, कॉर्पुलेंट, कॉर्पुलेंट तो मोटा था, और ऑप्यूलेंट क्या हो गया, ऑप्यूलेंट हो गया महंगा। तो एक्सपेंसिव चीजों के लिए फिर आप एग्जॉर्बिटेंट यूज करते हैं, एक्सटोर्श, एक्सटोर्शनेट यूज करते हैं, ठीक है, एग्जॉर्बिटेंट, ठीक है, एंड एक्सटोर्शनेट, एक्सटोर्शनेट। जैसे मान लीजिए आप कहें कि भाई फला फला किसी जगह पर हम गए थे, बड़े ही महंगे होटल है, बड़ा ख-, महंगा खाना मिलता है, तो exorbitant prices of the hotels, है ना, एक्सटोर्शनेट। अच्छा कोई चीज लेविश है तो फिर वो क्या होगी, लग्जूरियस भी होगी, है ना, लग्जूरियस होगी तो स्प्लेंडेड होगी, शानदार होगी, स्प्लेंडेड होगी। फिर याद करो सम्पचुअस होगा, सम्पचुअस, ठीक है। फिर चलो इसको छोड़ते नहीं, यहाँ पे एक बात याद रखो, सम्पचुअस था तो मैंने आपको बताया था ना, स्क्रम्पशियस भी अपने पास वर्ड है। जो स्क्रम्पशियस था वो बहुत टेस्टी था, इसलिए डिलीशियस, ठीक है, डिलीशियस हो गया, और लशियस था, ठीक है, और सक्यूलेंट था। ये सब किसके लिए थे? टेस्टी एंड जूसी के लिए, ठीक है, टेस्टी एंड जूसी के लिए सारे वर्ड्स थे। तो मैंने आपको एक साथ बताया था कि सम्पचुअस तो महंगा है, सम्पचुअस डिनर हो गया, सम्पचुअस होटल हो गया, और स्क्रम्पशियस, डिलीशियस, लशियस, सक्यूलेंट, ये सब टेस्टी, डिलीशियस इसके लिए है, ठीक है। चलो अब ये देखो कि ये तो सब यूज किसके लिए हो रहे हैं, ये सब यूज हो रहे हैं स्वादिष्ट के लिए। तो अब मेरे पास जगह कम है, बट आपको याद आ रहा होगा हमने एक इनसिपिड वर्ड पढ़ा था, इनसिपिड। अब इनसिपिड का मतलब क्या है, फीका। अब फीका किस किस केस में यूज हो सकता है? अगर आपको कहीं ज्यादा ज्यादा चकाचौंध नहीं दिख रही, सब फीका फीका लग रहा, तो इंसिपिड कह सकते हो, लेस इंटरेस्टिंग हो गया। अगर किसी ने कपड़े एकदम हल्के रंग के पहन रखे हैं, फीके रंग के, तो भी इंसिपिड हो सकता है। खाना अगर बे, एकदम बेस्वाद है, कोई उसमें नमक मसाला कुछ भी नहीं है, तो वो भी क्या हो जाएगा, इंसिपिड हो जाएगा, ठीक है।
फिर चलो अब टेस्ट की बात की है तो हमने वर्ड पढ़ा था पीकंट, ठीक है, पीकंट वर्ड पढ़ा था। अब पीकंट वर्ड का मतलब है P I Q U A N T, इसकी स्पेलिंग है। पीकंट होता है एक ऐसा शार्प टेस्ट, जैसे टाटरी होती है या फिर सोया सॉस होती है जो एकदम यहाँ जाके लगती है ना, उसको कहोगे आप पीकंट। और अगर कोई चीज मीठी नहीं है ना, सॉल्टी और स्पाइसी है, उसके लिए वर्ड अपने पास होता है savoury, S A V O U R Y. ये क्या है? मीठा नहीं है, स्पाइसी है या फिर सॉल्टी है, ठीक है। अच्छा, वो, वो हो गया आपका डिलेक्टेबल वाले वर्ड्स देख लिया। अच्छा, डिलेक्टेबल भी लिखना है यहाँ पर आपको, है ना, डिलेक्टेबल वर्ड से ही हमने शुरुआत की थी, डिलेक्टेबल। और टूथसम भी था, अब केवल बोल के बता रही हूँ, टूथसम भी अपने पास वर्ड था, ठीक है। चलो अच्छा, अब ये देखो, ये तो सारे के सारे कैसे महँगा खाना, महँगा फर्नीचर, सब कुछ एकदम शानदार है, खूब पैसा लगाया है। अगर व्यक्ति कैसा है, गरीब है, तो वो कैसा सामान खरीदेगा? लो क्वालिटी का। तो वो कैसा खरीदेगा? क्रैप्टेस्टिक। क्रैप्टेस्टिक का मतलब होता है ऑफ लो क्वालिटी, एकदम निम्न क्वालिटी का। उसके लिए अपने पास क्रैपरिफिक भी एक वर्ड है, ठीक है, क्रैपरिफिक एंड क्रैप्टेब्यूलस, ये सब है लो क्वालिटी का, और ये सब है एकदम महँगा अच्छा खासा, ठीक है, काफी बढ़िया। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब अपने पास वर्ड बचा है रियलिटी। जो रियलिटी है वो क्या है? रियलिटी जो है उसमें तो ट्रूथ है ना, जो रियलिटी है वो ट्रूथ है, ठीक है, जो रियलिटी है वो ट्रूथ है। और मटेरियलिटी भी होगा, देखो इसी के लिए मैं लिख रही हूँ, वर्ड होगा आपका मटेरियलिटी, मतलब भौतिक है सब कुछ। इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? फैंटेसी। सब कुछ किसमें है? इमेजिनेशन में, ये फैंटेसी हो जाएगा इसका ऑपोजिट, ठीक है। आंसर तो हमारा हो ही गया था डिसरेस्पेक्टफुल। भैया बहुत सारे वर्ड्स हो जाते हैं, कभी-कभी मुझे डर लगता है कि कहीं आप लोग ये ना सोचो कि ये क्या है और फिर देखना ही छोड़ दो, <laughs> लेकिन मैं अपने अंदर के टीचर को रोक नहीं पाती हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मैं ये भी बता दूँ, ये भी बता दूँ, ये भी बता दूँ। So I am so sorry for that. कुछ इसमें अगर आपको कुछ चेंजेस चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताना कि मैं कुछ कम करूँ वर्ड्स या ऐसे ही चलने दूँ, जो भी आपको लगता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। कंसेंशियस व्यक्ति कैसा होगा? कंसेंशियस होगा कर्तव्यनिष्ठ, जो खूब मेहनत करता है। तो ये किस कैटेगरी में आते हैं? ये आपके आ, ये डिलीजेंट होते हैं, काफी मेहनती होते हैं, ये डिलीजेंट होते हैं, लेबोरियस होते हैं, एसिडुअस होते हैं, पेन्स टेकिंग होते हैं, खूब मेहनत करते हैं, इसलिए मेटिकुलस होते हैं, इनके लिए हर डिटेल इंपॉर्टेंट होती है, मेटिकुलस होते हैं और पंक्टिलियस होते हैं, ठीक है, इनकी हर की हुई चीज रिगरस होती है और इनकी द्वारा हर किया गया काम मेथोडिकल होता है, काफी डिटेल में होता है, ठीक है। चलो अब ये लोग कैसे होते हैं, सेड्यूलस। सेड्यूलस हार्ड वर्किंग होता है, है ना। सेवेज क्या पढ़ा था हमने, सेवेज तो वाइल्ड होता है, वाइल्ड होता है तो फियर्स होता है, फियर्स होता है तो इसके अंदर कोई दया नहीं होती, इसलिए मर्सीलेस होता है, मर्सीलेस होता है इसलिए ब्रूटल होता है, ठीक है। ब्रूटल है तो बारबेरिक है, बारबेरिक है, कैलस है, कोई दया भाव नहीं है, इसलिए इनह्यूमन है, ठीक है। मर्सीलेस है ना, इनसेंसिटिव है, ये सारे वर्ड्स आ जाएंगे यहाँ पे। रूथलेस है, फियर्स है तो फेरोशियस है, खतरनाक, फेरोशियस है, रूथलेस है, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे। ओके चलो, कैजुअल जो है ना, अगर आप कैजुअली किसी से मिलते हो तो आप औपचारिकता थोड़ी करोगे, फ्रेंडली मिलोगे ना उससे, फ्रेंडली मिलोगे उससे, इसका मतलब आपका वे कैसा होगा, एकदम इजी गोइंग रहोगे आप लोग आपस में, और इनफॉर्मल होगा, फॉर्मल ही नहीं इनफॉर्मल मिलोगे। अब इनफॉर्मल मिलोगे तो मैंने आपको वर्ड कराया था सेरेमोनियस, इसको याद भी कैसे कराया था, अगर आप किसी सेरेमनी में जा रहे हो तो सूट बूट पहन के जाओगे, अच्छे से रेडी होके जाओगे, तो सेरेमोनियस। सेरेमोनियस का उल्टा अगर मैं कर दूं इनसेरेमोनियस, तो क्या हो गया, इनफॉर्मल हो गया ना, इनसेरेमोनियस, ठीक है, इनफॉर्मल कैजुअल। आप लोग कैसी भाषा में बात करोगे, कोलोक्वल और वर्नाक्यूलर, लोकल भाषा में, दोनों का मतलब क्या है, लोकल भाषा में बात करेंगे। अगर दो गांव वाले आपस में शहर में मिलते हैं तो सोफिस्टिकेटेड बन के, अ, फॉर्मली नहीं मिलेंगे, इनफॉर्मल लैंग्वेज में बात करेंगे जो उनकी लोकल लैंग्वेज है। तो कोलोक्वल और वर्नाक्यूलर का मतलब हो गया लोकल, ठीक है। तो ये अनसेरेमोनियस कर लेना बच्चों इसे, ये अनसेरेमोनियस होगा, ठीक है, अनसेरेमोनियस। चलो नेक्स्ट, केयर फ्री। अब जो केयर फ्री है उसको कोई चिंता वगैरह नहीं है, इसलिए ब्लाइथ वर्ड पिछली क्लास में ही देखा था, आप देखना, ब्लाइथ मैंने कहा था जिसको कोई केयर नहीं है, एकदम कैसा रहता है, एकदम लाइट हार्टेड रहता है, कोई बोझ नहीं है उसके सर पे, एकदम लाइट हार्टेड रहता है। अब बताओ किसी व्यक्ति का दिल अगर एकदम हल्का फुल्का है, खुश रहता है, खुश रहता है तो कैसा रहेगा, जाउंटी रहेगा ना, जाउंटी रहेगा, खुश रहेगा, चीयरफुल रहेगा, तो विवेशियस हो गया, ठीक है, चीयरफुल रहेगा, ओवरऑल चीयरफुल रहेगा, खुश रहेगा, ठीक है। अच्छा, इंसोशिएंट वर्ड एक अपने पास है, इस वर्ड को आप अलग से देख लें एक बार, इंसोशिएंट, इंसोशिएंट का मतलब है कि मान लीजिए किसी ने रिप्लाई किया और उसके रिप्लाई में बिल्कुल भी परवाह नहीं झलकी कि कोई हॉस्पिटल में और सामने से बड़ा रूखा जवाब आया, तो इंसोशिएंट रिप्लाई हो गया। किसी ने इंसोशिएंट हग दिया किसी को, गले लगाया लेकिन एकदम ऐसे कि भाई चिंता नहीं है, एकदम ऊपर ऊपर से, तो उस केस में आ जाएगा इंसोशिएंट, ठीक है। और इसके लिए अपने पास एक कॉम्बिनेशन भी है, जो केयर फ्री लोग होते हैं ना, वो ये कहते हैं, उनके, उनके लिए एक अपने पास वर्ड है डेविल मे केयर, मतलब मुझे परवाह नहीं है, ठीक है, बेफिक्री से रहता हूं मैं, देखा जाएगा, इस तरह के लोग होते हैं, ठीक। चलो आंसर हमारा हो ही गया सेड्यूलस, है ना। इडैशियस, इडैशियस होते हैं जिन जो बहुत ज्यादा मात्रा में खाते हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा खाते हैं, ईटिंग इन लार्ज क्वांटिटी, बहुत ज्यादा मात्रा में जो लोग खाते हैं, तो उसके लिए अपने पास वर्ड है देखो रेपेशियस, रेपेशियस है, ठीक है। एंड बहुत ज्यादा खाते हैं तो वोर से अपन वर्ड बनाते हैं वोरेशियस, वोर से वर्ड बनते हैं ना हर्बीवोर, कार्निवोर, ओमनीवोर, तो वोर मीन्स खाना, तो जो वोरेशियस है वो बहुत ज्यादा खाता है, इसलिए आप इसके, इससे रिलेटेड एक वोल्फिश वर्ड ले सकते हैं, वोल्फिश, ठीक है। अब देखो ये जो लोग होते हैं ये बहुत ग्रीडी होते हैं खाने के लिए, तो रेवेनस एंड रेवेनस वर्ड आप ले सकते हैं, ठीक है, खाने के लिए बहुत लालची होते हैं इसलिए। And esurient, E S U R I E N T, okay, greedy हैं। अब ग्रीडी हैं तो आपके पास कुछ वर्ड्स पहले भी मैंने लिखवा रखे थे, एवेरिशियस, कोविचस, एक्विजिटिव, ये भी लालची हैं, है ना, ये भी लालची हैं किसी ना किसी चीज के लिए। अब ये मटेरियल थिंग्स के लिए भी लालची हो सकते हैं, एक्विजिटिव, कोविटस एंड एवेरिशियस, ठीक है, ये सारे वर्ड्स हैं। अच्छा, मर्सनरी एक वर्ड को आप इससे कनेक्ट करो, मर्सनरी कैसे लोग होते हैं जो केवल मनी माइंडेड होते हैं, इनके लिए एथिक्स कुछ नहीं होता, एथिक्स को दाव पे लगाकर ये लोग पैसा कमाते हैं, मर्सनरी है, ठीक है। चलो अब एक काम करते हैं, अब ये लोग बहुत खाते ही हैं तो इससे एक वर्ड लिखते हैं। ये लोग क्या करते हैं भाई, बिंज, बिंज ईटिंग करते हैं, खाते रहते हैं, खाते रहते हैं। बिंज वॉच करते हैं ना, जब आप एक के बाद एक सीरीज देखते रहते हो, देखते रहते हो, इतना इंटरेस्ट आता है, तो बिंज ईटिंग करते हैं, खूब खाते हैं, जो बहुत पैसा खर्च करते हैं, बिंज स्पेंडिंग हो गया। चलो अब इस तरह की जिसको एक मेंटल डिसऑर्डर भी होता है, उसके लिए अपने पास वर्ड है बच्चों बुलीमिया। बुलीमिया में क्या होता है, व्यक्ति बहुत खाता है, ठीक है, बहुत ज्यादा खाता है, बहुत खाता है। अब इसका ऑपोजिट लो, अपने पास वर्ड है एनोरेक्सिया। एनोरेक्सिया में कम खाता है व्यक्ति, कम खाता है क्योंकि उसको लगता है कि कहीं मेरा वेट ना बढ़ जाए, ठीक है। बस भैया तो ये रीजन हो सकता है एनोरेक्सिया में एक मेंटल डिसऑर्डर होता है कि कहीं मैं मोटा ना हो जाऊँ, या फिर कभी-कभी जैसे डर के मारे एग्जाम है, भूख प्यास मर गई, तो उस वक्त उस वक्त व्यक्ति एनोरेक्सिया से जूझता है, ठीक है। अब एनोरेक्सिया है तो देखो एक वर्ड अपन है ना मिलता जुलता याद करेंगे, हालांकि हालांकि इससे कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन एमनेशिया, एमनेशिया का मतलब होता है मेमोरी लॉस। जैसे मान लो आपने कहा कि एक्सीडेंट के बाद he has been suffering from amnesia, ठीक है, एमनेशिया से गुजर रहा है, मेमोरी लॉस हो रहा है, ठीक है, उसको ध्यान नहीं रहती चीजें। चलो अच्छा एक बात बताओ, जब व्यक्ति जब व्यक्ति चीजों को भूल रहा है तो वो किस स्टेट में है? वो इग्नोरेंस हो रहा है, उसको चीजों का पता नहीं लग रहा। और दो वर्ड्स आपने पढ़े थे, ऑब्लिवियन और ऑब्लिवियस, मिलते जुलते हैं इसलिए एक साथ याद कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ऑब्लिवियन और ऑब्लिवियस, तो मैंने कहा था अगर मेरे आसपास क्या हो रहा है मैं उससे अवेयर नहीं हूँ तो ऑब्लिवियन हो गया। कंप्लीटली फॉरगेटफुलनेस आ गई, ठीक है, completely you have forgotten something, तो भी क्या आ जाएगा, यही दोनों वर्ड देखे थे हमने। फिर आप याद करो, अगर मैं आपसे कहूँ कि ये तो सब क्या है, अज्ञान, अज्ञानी, इनको चीजें याद नहीं रह रही, तो क्या आप इसका उल्टा कॉग्निजेंस से लगा सकते हो? कॉग्निजेंस है ना, अवेयरनेस और माइंडफुलनेस, ऐसे वर्ड्स अपने आप निकालो। माइंडफुलनेस, कॉग्निजेंस, मतलब ये लोग अवेयर हैं, कॉन्शियस हैं, तो कॉन्शियसनेस भी हो जाएगा, ठीक है। चलो पहला वर्ड है अपना सॉल्वेंट। सॉल्वेंट व्यक्ति, देखो पहले इंसॉल्वेंट देखो, इंसॉल्वेंट कौन होता है? दिवालिया। दिवालिया, इसके पास पैसे नहीं है, ठीक है, कर्जा हो गया इसके ऊपर, तो ये क्या हो गया भाई, ये बैंकरप्ट हो गया, ये बैंकरप्ट हो गया। अब बैंकरप्ट है तो मतलब कैसा है, पुअर है, पुअर है तो इम्पॉवरिश्ड है, ये गरीब है ना, इम्पॉवरिश्ड है, इम्पेक्यूनियस है, पेन्यूरियस है, इंडिजेंट है। फिर वही आपके common words poor, tramp, vagrant, pauper, ये सारे वर्ड्स हो जाएंगे, ठीक है। चलो अब सॉल्वेंट कैसा है? सॉल्वेंट है डेट फ्री, डेट फ्री, इस पे कोई कर्ज नहीं है, इस पर कोई भी कर्ज नहीं है, तो ये फाइनेंशियली साउंड हो गया ना, ये फाइनेंशियली साउंड है।
और इसको आप कह सकते हो कि भैया क्रेडिट वर्दी भी है। क्रेडिट वर्दी मतलब पैसा लेगा तो चुका देगा, दिया जा सकता है इसको पैसा, तो क्रेडिट वर्दी भी कहोगे। एक और बात ध्यान रखना, सॉल्वेंट इस तरीके के सब्सटेंस को भी कहते हो जो किसी दूसरे सब्सटेंस को घो-, घोल लेता है अपने, जैसे पानी है, पानी सॉल्वेंट है, नमक को घोल लेगा, है ना। सॉल्वेंट दो तरीके से यूज होता है, तो सॉल्वेंट ऐसा भी लिक्विड होता है जो डिसॉल्व कर लेता है किसी दूसरे सब्सटेंस को, ठीक है। जो सेशिएटेड है बच्चों वो कैसा है, संतुष्ट है, इसलिए वो सेटिस्फाइड है, वो सेटिस्फाइड है और ग्रेटिफाइड है, संतुष्ट है। याद है ना आपको ये सारे वर्ड्स, ग्रेटिफाइड है। अच्छा, अब, अ, सेशिएटेड है और इसके लिए आप एक अनएनवियस वर्ड देखो, अनएनवियस क्यों आएगा भाई, ये कैसे कनेक्ट करेंगे, ये सारा गेम इस चीज का है। एनवी वर्ड आ रहा है यहाँ पे, एनवी। अगर मुझे किसी से एनवी है तो मैं ये चाहती हूँ अरे ये चीज सामने वाले के पास है, क्यों है, मेरे पास क्यों नहीं है, ये गाड़ी उसके पास है मेरे पास क्यों नहीं है, उसे इतना आता है मुझे क्यों नहीं आता, तो मैं एनवी हूँ। लेकिन अगर मैं अनएनवियस हूँ तो मेरे पास जो है मैं उसमें संतुष्ट हूँ, ठीक है, मेरी प्यास बुझ चुकी है, मुझे तृप्ति हो चुकी है, इसका मतलब क्या है, तृप्त होना, ठीक है, तो मुझे अब कुछ भी नहीं चाहिए और, ओके। चलो अब इसका आंसर चाहिए था ग्लटन। ग्लटन क्या होता है, पेटू। ग्लटन बहुत ज्यादा खाता है, ठीक है। आई थिंक बच्चों अभी इतना ही करेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्लास में देखेंगे बाकी के क्वेश्चंस। यहाँ तक अच्छे से पढ़ाई करना और जो भी सजेशंस हो मेरे लिए वो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना एक बार। Thank you so much, take care and see you in the next session. Thank you.